शिफपुरी जुले के पोहरी कस्बे में कर्बला के जंगल में भैस चराने गए एक बुजुर्ग व्यक्ति पर शनिवार की शाम तरीब पांच बजे तेंद्वे ने हमला कर दिया तेंद्वे के हमले में घायल, कोमल, पुत्र, चेंतू बगेल उम्र 65 साल निवासी पोहरी ने बताया कि मैं कर्बला के जंगल से भैंस चरा कर घर लोट रहा था तबी अचानक बस्ती से लगे कर्बला के जंगल में तेंद्वे ने मुझ पर हमला कर दिया मैं किसी तरह जान बचा कर भाग निकला ग्रामीन घायल, कोमल, बगेल को पोहरी के सामुदाइक स्वास्तिकींद्र लेकर पहुँचे जहां प्रात में कुप्चार के बाद उसकी छुट्टी कर दी गई गटना की सूचना मिलने के बाद रेंजर के पीएस धाकर के मार्ट दर्शन में वनविभाग के अमले ने वन परिक्षेत्र गटनास्थल का दौरा किया तेंद्वे के हमले में घायल हुए कोमल बघेल के परिचनों ने रेंज आफिस पहुचकर मुआफजा दिये जाने की मांग की है वहीं घटना के बाद ग्रामीडों में दहशत का माहौल है